सो हेलो दोस्तों, अब हम लोग पहुंच चुके हैं अपने A B C D of SEO के अंदर में टी में। टी मतलब do follow links. इससे पहले मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया है बैकलिंक्स क्या होती है, उसमें थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन किया कि डू फॉलो क्या होता है, कैसे काम करता है। आज उसको हम लोग डिटेल में देखेंगे और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आप लोग को समझना बहुत जरूरी है। चलिए शुरू करते हैं। सो दोस्तों, seo के अंदर में do follow link का वही वैल्यू है जो एक रेलवे स्टेशन के अंदर में चार्जर का या चार्जिंग पॉइंट का होता है। यानी कि आपके जितने भी seo के एफर्ट है उनको रिवाइव करने का, उनको जल्दी से रैंक कराने का काम do follow link करता है। तो ये गूगल का एक सिग्नल देता है कि दूसरी वेबसाइट अच्छी है और ये सिग्नल का बेसिस होता है ऑथोरिटी। अब ऑथोरिटी क्या होता है, देखिए मैं आप लोगों को एक चीज पूछता हूं, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर जवाब दीजिएगा कि एक वोट और एक वाउचिंग, इन दोनों के बीच में क्या फर्क होता है। देखिए, जब भी आप वोट करते हो, एक वोट का वैल्यू हमेशा वन होता है। अगर वो अंबानी वोट दे चाहे मैं वोट दूं, उसका वैल्यू होगा हमेशा वन। लेकिन अगर अंबानी वाउच करे किसी पॉलिटिकल पार्टी के बारे में या किसी के बारे में वाउच करे और मैं करूं, दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। क्योंकि जब भी कोई आदमी कब किसी को वाउच करता है तो अपनी पूरी अथॉरिटी के साथ में वाउच करता है, उसके पीछे उसकी पूरी अथॉरिटी जितनी भी उसने इज्जत बनाई है वो आ जाती है। एक सिंपल सा लॉजिक है कि अगर मान लेते हैं कि रमेश नाम करके कोई लड़का है, वो लड़का ड्राइंग बहुत अच्छी करता है और उसको एम एफ हुसैन ने बोल दिया कि भाई रमेश की ड्राइंग बहुत अच्छी है, तो इंस्टेंट उसका वैल्यू क्या हो जाएगा, ट्रस्ट फैक्टर क्या हो जाएगा, लोगों के बीच में बढ़ जाएगा। बेसिकली ये पूरी की पूरी प्रैक्टिस ट्रस्ट फैक्टर के ऊपर में होती है। यानी कि जैसे इंसान की एक अथॉरिटी होती है, एम एफ हुसैन की एक अथॉरिटी है, जावेद अख्तर की एक अथॉरिटी है, अक्षय कुमार की एक है, हमारे पीएम की एक, एक अथॉरिटी है, मेरी खुद की अपनी एक अथॉरिटी है, हमसे हमारे कुछ स्टूडेंट्स उनकी अपनी अथॉरिटी, सबकी अपनी होती है। लेकिन ये अथॉरिटी कॉन्टेक्चुअल होती है। कॉन्टेक्चुअल का मतलब कि अगर एम एफ हुसैन ज्ञान देने लगे कि भाई वो आदमी फिलैंथ्रोपिस्ट का वर्क बहुत अच्छा करता है या वो आदमी बहुत समाज सेवा करता है, तो उसको उतना फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ही इज नॉट समाज सेवी, he is expert on painting, correct. तो आप इस बात का ध्यान रखिए कि एक जो ये जो वाउचिंग होता है ये तभी काम करता है जब ये एक कॉन्टेक्चुअल हो। अब हम लोग देखते हैं लोग कैसे काम करता है। अगर आप यहाँ बोर्ड में गौर से देखिएगा तो ये है वेबसाइट ए और ये है पेज वन और ये है वेबसाइट बी और ये है पेज, उसका पेज वन। तो दोनों दो अलग वेबसाइट है। अब ये वेबसाइट जो बड़ी इसलिए बनी क्योंकि इस वेबसाइट की अथॉरिटी बहुत ज्यादा है। जैसे अगर हम बात करेंगे कि टाइम्स ऑफ इंडिया है तो टाइम्स ऑफ इंडिया की अथॉरिटी बहुत ज्यादा है, गूगल उसके ऊपर बहुत ज्यादा ट्रस्ट करता है। अथॉरिटी ज्यादा है मतलब गूगल उसके ऊपर बहुत ज्यादा ट्रस्ट करता है और उसको वो पेज रैंक एल्गोरिथम से टेस्ट करता है। इसके बारे में जब हम लोग पी में जाएंगे तो उस टाइम हम लोग बात करेंगे। नाउ ये छोटी सी वेबसाइट है जिस वेबसाइट का बेसिकली क्या है कि अथॉरिटी थोड़ा कम है। तो ये बेसिकली क्या करता है, इसका पेज वन में एक बैकलिंक बनाते हैं जो do follow backlink है, और वो बैकलिंक जो है इसके अंदर पॉइंट आउट करता है किसी एक स्पेसिफिक टॉपिक के बारे में, एंकर टेक्स्ट को लेके कहीं पे वो करता है। एंकर टेक्स्ट का भी वीडियो हम लोगों ने बनाया है, पहला वीडियो वही था, आप लोग उसको भी जाके देख सकते हैं, इस सीरीज के अंदर में पहली वीडियो है। तो एनीवेज ये इसको वाउच करता है, एक कॉन्टेक्चुअल वे में वाउच करता है। तो बेसिकली ये इसके बारे में सिफारिश कर रहा है, ये गूगल को वाउच करता बोलता है देखो भैया ये जो पेज है ना ये इस चीज में बहुत अच्छा है, चूंकि मेरे ऊपर तुम ट्रस्ट करते हो इसके ऊपर भी ट्रस्ट करो। एक सिंपल लेमन लैंग्वेज अगर बात करें तो यही चीज यहाँ पे हो रहा है। तो चूंकि इस पे गूगल ट्रस्ट करता है तो ये अपना ट्रस्ट का एक वैल्यू, जिसको हम लोग लिंक जूस भी बोलते हैं या ट्रस्ट फैक्टर भी बोलते हैं, वो पास करता है। और जब इस वेबसाइट में जब इसको गूगल देखता है तो ये वेबसाइट में जब, अब तो ये एक वेबसाइट है, हो सकता है कोई दूसरी वेबसाइट भी इसके बारे में वैसे वॉच कर रही है, तीसरी भी कर रही है, चौथी भी कर रही है, और सबकी अपनी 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 कुछ ना कुछ कुछ अथॉरिटी है। कोई बहुत बड़ी वेबसाइट है, कोई छोटी सी वेबसाइट है, अपने अथॉरिटी अपने औकात के हिसाब से वो कर रही है। तो अब इससे कुछ ट्रस्ट आया, इससे कुछ ट्रस्ट आया, इससे तो एक लेवल ऐसा होगा कि अगर मान लेते हैं ये एक बार है, इस बार के अंदर में मान लेते हैं कि इसने इसने बोला गूगल के इसके ऊपर इतना ट्रस्ट आ गया क्योंकि ये ज्यादा ट्रस्टेबल आदमी, कोई छोटा आदमी बोला तो उसके बाद में थोड़ा कम ट्रस्ट आ गया, फिर कोई बोला तो ऐसे कर, तो ये बार मान लीजिए कि एक तरह से भर जाता है, राइट। जैसे ये ट्रस्ट का बार है, इसको हम लोग ट्रस्ट बार बोलेंगे। जब ये ट्रस्ट का बार भर जाएगा, जो हम लोग को नहीं दिखाई देता वो गूगल को ही दिखाई देता है, तो गूगल उस पर ट्रस्ट करने लगा और उसको ranking दे देगा। सिंपल लॉजिक यही है। तो जब इसके ऊपर बहुत ज्यादा ट्रस्ट हो जाएगा तो इस वेबसाइट की भी अथॉरिटी ये बहुत बड़ी हो जाएगी। यहाँ पे भी आप गौर से देखिए तो वेबसाइट भी ही है और इसका पेज वन ही, पेज वन ही है। तो ये पेज लेवल अथॉरिटी होती है, हर पेज का अलग होता है, वेबसाइट लेवल पे नहीं होती, ये हर पेज का अलग होता है, हर पेज का अलग होगा। इसका पेज टू का वैल्यू अलग होगा, पेज थ्री का वैल्यू अलग होगा, पेज रैंक वैसे ही काम करता है। तो यहाँ पे अगर आप गौर से देखिएगा तो यही वाला वेबसाइट अब बड़ा बन गया। अब ये किसी और वेबसाइट को अपना बेसिकली बैकलिंक दिया या अपना ट्रस्ट दिखाया। तो यह समाज में होता है ना कि जैसे कि आ, आपको अगर पॉलिटिकल सिस्टम में देखें तो छुट भैया नेता है तो ऊपर वाले नेता को थोड़ा सा दिए तो उसकी अथॉरिटी ज्यादा, वो किसी और को बोला ऊपर वाले नेता को बारे में वॉच करने लगा, अपने लोकल एरिया के अंदर में विधायक को करने लगा, विधायक फिर उसके बाद ऊपर वाले ने स्टेट लेवल, फिर नेशनल लेवल वाले नेता को करने लगता है। अब नेशनल लेवल पर जो नेता बैठा उसको सबका समर्थन प्राप्त है। अब वो किसी एक के बारे में सिर्फ अकेले बोलेंगे तो क्या होगा कि जो जिस व्यक्ति के बारे में बोले उसका इंस्टेंट क्या होगा, उसका भी वैल्यू इंस्टेंट बढ़ जाएगा, राइट। तो ऐसे ही काम करता है, जैसे दुनिया काम करता है वैसे ही ये डू फॉलो जो होता है ये काम करता है। आई होप अब आपको क्लियर होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो नीचे कमेंट करके बताइए, और अगर आप कंफ्यूज हैं अभी भी तो नीचे भी फिर भी कमेंट कर दीजिए ताकि मैं आपको उसको क्लियर कर सकूं, आपका जो भी कंफ्यूजन है उसको क्लियर कर सकूं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, SCRIBE कीजिए, BELL ICON जरूर दबा दीजिए ताकि इस सीरीज में जो भी वीडियो हम डालें ना वो आपको हमेशा मिलते रहे। चलिए आपसे मिलते हैं अगले video में।